किर्कट के तीन सबसे बड़े बेमानी ओभी सब के सामने नमबर वन औस्टेलिया वर्से स्रिलंका दोस्तो आप लोगों को तो पता होगा औस टिला के खिलाड़े चीटिंग करने में माहिर है नेकी लोग ऐसी भी चीटिंग कर सकते हैं किसी ने सोचा भी नी था दरसल जब उस्टेलिया उसी लंका के खेले गए मैच में ड्रिंग्स ब्रेक हुआ था तभी उस्टेलिया के प्लियर जस्टन लेंग न चुपके से बेल्स को इगरा दिये थे और जब बोलर गेन डालता है तभी बेट्सन लेग साके तरब एक सोट खेलता है तब उस्टेलिया के विकेट के पर इसके बारे में फिल करते हैं और भाई अंपायर भी सोचे पढ़ जाता है कि भाई बेट्सन लेग साके तरब सोट खेला है तो बेल्स गिरी के से नेकिल जब अंपायर पिछे करके देखता है तब वहाँ पर साब सा दिखाय देथा कि जस्टन लेगा ना जान बोच को बेल्स को गिरा दिये थे नमबर टू दोस्तो इस वेमानी का भी हक्तर उस्टेलिया ही है देखे दोस्तो एवर फिर से मैच चरत उस्टेलिया और सी लंका का जहाँ पर बेट्सन आपसा के तरफ खेलने के चकर में उसके बले से एज लग जाता है और वो केच सिदा फस्ट लिए के पास जाता है नेकिल वो केच लिने के चकर में नेचे गिर जाता है उसके बाद वो ऐसा करता है कि उसने केच को पकड़ी लिया है नेकिल जब आमपायर चेक करते था वहाँ पर सापसा दिखा देता है कि बॉल गराउंड से तरच चुकी थी नमब थ्री दोस्तों इस मैच के दोरान वेस्ट इंडिस के क्रियस गिल के बले से एज लगती है नेकिल क्रियस गिल आउट नहीं मानते